जय हिंद दोस्तों, सभी को जोहार। मैं सब इंस्पेक्टर KP Singh, आपका दोस्त, आपका होस्ट, आप सबों का studyforpcsexam में स्वागत करता हूं। चलिए, खुशी का दिन है, आपके समक्ष एक्साइज कांस्टेबल के साथ साथ सचिवालय का नोटिफिकेशन भी आपके समक्ष है। नगर पालिका भी है, लेकिन नगर पालिका की बात नहीं करेंगे क्योंकि वो एक स्पेशल कैटेगरी में आते हैं, जिनके पास वो डिग्रियां हैं वही भर पाएंगे। लेकिन एक्साइज कांस्टेबल और सचिवालय का नोटिफिकेशन और दो टू थाउजेंड प्लस वैकेंसी आपके समक्ष है, मतलब बेहतरीन मौका है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार 2017 में दरोगा की बहाली आई थी, जिसकी में आप हर एक गांव छोड़ के एक गांव देखिएगा तो वहां से एक दरोगा कैंडिडेट आपको एज ए सब इंस्पेक्टर आपको मिलेंगे। ठीक उसी प्रकार सचिवालय में बहुत सालों के बाद, कहिए कि झारखंड की स्थापना के बाद आज तक इतनी बड़ी बहाली सचिवालय संवर्ग में नहीं आई है। तो बेशक बेहतरीन गोल्डन अपॉर्चुनिटी जिसको बोलते हैं वो है आपके समक्ष। आज हम इस क्लास में देखने जा रहे हैं कि क्या सिलेबस के नागपुरी, स्पेशली नागपुरी का ये क्लास है, नागपुरी के सिलेबस में जो बदलाव किया गया है उस बदलाव को हम कैसे इजी वे में ग्रैब कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं क्या कुछ चेंजेस हुआ है। तो इसमें हर एक चीज़ों को तुलना वे में, कंपैरिजन वे में चलेंगे कि पिछला सिलेबस में क्या था, अभी क्या है, कितना परसेंटेज चेंजेस है, क्या कुछ नया जोड़ा गया है, किस में घटोतरी हुई है, किसी किस में बढ़ोतरी हुई है, और साथ ही इसके कंटेंट कहाँ से मिलेंगे, कौन सा टेक्स्ट बुक आपको फॉलो करना है नागपुरी में, किस बुक के जरिए आप इन सब चीज़ों को प्राप्त कर सकते हैं, इन सारे चीज़ों को हम बात करेंगे। तो एक सुनहरा दिन है। जो भी चैनल पे नए हैं लाइक के साथ आगाज कीजिएगा वीडियो को। बहुत ही अहम वीडियो होने वाला है फॉर सचिवालय के लिए नागपुरी स्पेशल में। तो देखिए ये Das sir Learning App है, जो नहीं जुड़े हैं जरूर जुड़िए। यहाँ पे free mock test paper 3 और पेपर 2 के दिए जा रहे हैं, आप लगा करके इनरोल करके अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं कंटेंट पे। याद रखिएगा उससे पहले एक मोटी मोटिवेशनल लाइन हो जाए क्या, कि इंसान के कद से ज्यादा उसके सपने बड़े होने चाहिए। जो आपका हाइट है, जो आपका कद है, उससे बड़े सपने होने चाहिए, ठीक है ना। और सपने इस रूपी होने चाहिए। देख रहे हैं आप, इस क्या है कि ये बड़ा ही बेहतरीन लोगों के साथ है कि एकदम सचिवालय है, किस ड्रीम जॉब होता है, ठीक है। ranchi में हेडक्वार्टर में जॉब करना, jssc की 4600 से ग्रेड पे की अभी तक ऊपर कोई है नहीं। That means कि आप अगर jssc में जाएं तो इससे बेहतरीन जॉब अपॉर्चुनिटी कुछ नहीं है, एक जगह रहना। साथ ही 6-7 तरह का मेंशन सीट है, उसके लिए भी एक वीडियो आएगी, ठीक है। तो जरूर क्या है, इंसान के कद से ज्यादा उसके सपने बड़े होने चाहिए। तो एकदम सचिवालय को टारगेट कीजिए और उसी हिसाब से एक्शन लीजिए, झोंक दीजिए अपने आप को आग में, ठीक है ना, पढ़ाई की आग में झोंक दीजिए। वो कहते हैं ना कि सूरज सूरज जैसा बनना है तो सूरज जितना जलना होगा, समझे कि नहीं, तभी आप सूरज जैसा चमक पा सकते हैं। तो निखरिए, टाइम है, लगे रहिए, स्टडी ऑफ, studyforpcs से जुड़िए और अपने मुकाम को प्राप्त कीजिए। देखिए यहाँ पे नागपुरी से संबंधित बेहतरीन यहाँ पे क्लासेस कंटेंट दिया जा रहा है, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग हर एक क्लास वाइज आपको एवरीथिंग यहाँ पे मिलेगा। चलिए अब चलते हैं हम, अब अपने कंटेंट पे चलते हैं, नागपुरी पे। क्या देखिए, जो भी jssc CGL देख रहे हैं आप, जो भी jssc CGL नगर पालिका सेवा विशिष्ट योग्यता सेवा के लिए जो क्या सिलेबस अभी जो निकला है सचिवालय के लिए, उसमें क्या फेर बदलाव किया गया है, कहाँ से टेक्स्ट बुक मिलेगा, इन सारी चीज़ों को हम पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं। और इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग टेक्स्ट बुक आप लीजिए, परचेज कीजिए और जो मैं बता रहा हूँ उसी हिसाब से मार्ग पे आप चलिए, देखिएगा जरूर से जरूर आप अपने मंजिल तक पहुंचिएगा। तो परीक्षा 2023 पे मेरा फोकस है नागपुरी बाय केपी आनी में, ठीक है। उक्त सिलेबस को कंप्लीट करने हेतु प्रमुख किताबें, क्या-क्या किताबें जरूरी है नागपुरी के सिलेबस को ध्यान में, ये सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए, तो आइए इस पे चलते हैं हम लोग। देखिए पहला सेक्शन आपका क्या है, पहला सेक्शन है आपका व्याकरण। पहला सेक्शन है आपका व्याकरण, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं खंड क व्याकरण, खंड क कंप्लीट व्याकरण। इसमें आपको देखिए जो व्याकरण पढ़ना है तो व्याकरण का सिलेबस तो आप सभी को पता है, संज्ञा, वर्ण, ठीक है, विशेषण, क्रिया विशेषण से संबंधित जो भी पुराना सिलेबस है वही, और उसमें भी अभी हम लोग अभी चलेंगे कि पहले क्या था, अभी क्या, किन किन चैप्टरों को हटाया गया है, उसकी भी हम लोग एनालिसिस करेंगे इसी वीडियो में, ताकि आप अच्छे ढंग से आगे की योजना को क्रियान्वित फलीभूत कर सकें, ठीक है। अब देखिए जो ग्रामर आपको पढ़ना है, ग्रामर पढ़ना है आपको नागपुरी सदानी बोलीकर व्याकरण फादर पीटर शांति नौरंगी के, साथ ही नागपुरी सदानी व्याकरण डॉक्टर उमेश चंद्र तिवारी एवं शकुंतला मिश्र से आपको पढ़ना है। नागपुरी भाषा का व्याकरण डॉक्टर वीरेंद्र कुमार महतो, ये तीन बुक व्याकरण की आपकी होने चाहिए। क्वेश्चन जो भी अराइजेज होंगे यहीं से अराइजेज होंगे। कभी कभार क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया जाता है कि वीरेंद्र कुमार महतो के जो आपका नागपुरी भाषा के व्याकरण के हिसाब से संज्ञा कितना है या समास कितना है या भूतकाल के कितने भेद हैं, तो वो ग्रामर के हिसाब से पूछ लेगा। तो यही कुछ चेंजेस है, हर एक चीज, हर एक टॉपिक चेंजेस नहीं होता है। ग्रामर जो तीनों ग्रामर में देख रहे हैं तो संज्ञा के पांच भेद तो लगभग लगभग सब में है और सब में वही डिफिनेशन है, किसी में पांच किसी में चार है, तो किसी किसी चीज में हर एक चैप्टर वाइज में डिफरेंशिएशन नहीं है, किसी किसी चैप्टर वाइज में है, तो उसको ध्यान रखने की जरूरत है। आपका बता दिया कि नागपुरी, जैसे नागपुरी भाषा का व्याकरण में सर्वनाम के पांच बताया, आपका क्या है नागपुरी सदानी व्याकरण में चार बताया। तो जो इंपॉर्टेंट है हम आपको यहाँ बताएंगे, हर एक चीज को क्लियर करेंगे ही, साथ में क्या है कि जो दूसरे ग्रामर में क्या वेरिएशन है उन सब चीज़ों को चलेंगे लेकर के। तो ये तीन बुक अगर आप रखते हैं तो आपका बेड़ा पार। साथ ही जो सबसे इंपॉर्टेंट है study for PCS, study for PCS के जो कंटेंट जो मेरे द्वारा आपको दिए जाएंगे, ठीक है, जो Das sir के संरक्षण में आपको यहाँ मिलेगा, ये स्टडी फॉर पीसीएस आपको अपने मुकाम तक पहुंचने में बहुत ही मदद करेगा, ठीक है। एक्साइज कांस्टेबल का एज it is syllabus है तो उसमें पूरा पूरी प्रीवियस ईयर पेपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट करता है, उस स्ट्रेटजी भी बनाए, जो नहीं नए हैं जाकर के एक्साइज कांस्टेबल की वीडियो को भी आप देखिएगा, ठीक है। साथ ही आप लोगों को याद रखना है कि अगर आप लोग जुड़ रहे हैं, अगर आपको समस्या है कि पेपर, पेपर थ्री को लेकर के, ठीक है ना, तो याद रखिएगा यहाँ देख रहे हैं बारह जून से कक्षा आपकी क्या है प्रारंभ हो रही है। बारह जून से विशेष कक्षा प्रारंभ हो रही है। सचिवालय को ध्यान में रखते हुए, एक्साइज कांस्टेबल को ध्यान में रखते हुए पूरा अपडेटेड वर्जन, ठीक है, जो एक नई रणनीति के साथ क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, इस चीज को लेकर के, एग्जाम ओरिएंटेशन को लेकर के Das sir के संरक्षण में general studies, Jharkhand, general science, mathematics, reasoning और कंप्यूटर, इन सबों के Das sir के मार्गदर्शन में न्यू बैच स्टार्ट हुआ। चाहे तो आप एक एग्रीगेट एक साथ आप सब जुड़ सकते हैं, चाहे तो इंडिविजुअली अगर आपको झारखंड स्ट्रॉन्ग करना है, साइंस स्ट्रॉन्ग करना है तो इंडिविजुअली भी आप जुड़ सकते हैं। इसके लिए आप इस नंबर पे जरूर व्हाट्सएप करेंगे, इंक्वायरी करेंगे, क्योंकि यही समय है। मैं आपको बार-बार बताता हूं कि राइट प्लेटफॉर्म आपका पढ़ने के साथ साथ राइट प्लेटफॉर्म का होना उतना ही जरूरी है, राइट अप्रोच का उतना ही जरूरी है, जो आपको एक डायरेक्शन देता है। अगर डायरेक्शन ही गलत हो जाए तो आप, अगर आप जैसे ये दीवार है, अगर इस दीवार पे इस पे अगर इस पे आप फोर्स लगाएं, ये दीवार पे टंगी हुई है, तो ये कहीं मूवमेंट नहीं करेगा, आपका सारा एनर्जी वेस्ट हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार एक राइट प्लेटफॉर्म आपको सही डायरेक्शन में आपको मूव करने के लिए आपको उतना ही जरूरी है जितना आपका मेहनत। तो स्टडी फॉर पीसीएस जो Das sir के संरक्षण में आप इस नंबर से जुड़िए, चाहे नागपुरी का कंप्लीट एनालिसिस हो, एग्जाम ओरिएंटेशन फोकस्ड कंटेंट हो, हैंड रिटन, या फिर आपके पेपर थ्री के मॉक टेस्ट हो, या फिर पेपर थ्री से संबंधित इतने सारे जो सब्जेक्ट देख रहे हैं इनका कंपाइल एक साथ, या फिर इंडिविजुअली आप जुड़िए, मुकाम तक अपने आप को पहुंचाइए, ठीक है। मेहनत के साथ साथ right approach, right energy, right platform का होना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। चलिए, इसलिए सभी को देखिए लाइव क्लास जो आप लोग समझ पा रहे हैं, लाइव क्लास जो है, लाइव क्लास, लाइव क्लास के साथ साथ रिवीजन सेशन, वीकली डिस्कशन, ठीक है, पीडीएफ नोट्स फॉर रिवीजन, सारे चीजों को आप, आपको यहाँ पे दिया जाएगा। पेपर थ्री हो या पेपर टू हो, पेपर टू में नागपुरी खोरठा से भी आप यहाँ जुड़ सकते हैं और पेपर थ्री में आप इन सारे चीजों को जुड़ सकते हैं। बेहतरीन कंटेंट, बेहतरीन मटेरियल आपको दिया जाएगा। डाउट क्लियरेंस व्हाट्सएप ग्रुप भी आपको यहाँ पे मिलेगा।
चलिए अब हम व्याकरण के क्या बात किए, व्याकरण को हम देखते हैं। तो व्याकरण को आपको क्या बताए, फादर पीटर शांति नौरंगी, उमेश चंद्र तिवारी, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार महतो और स्टडी फॉर पीसीएस। जो दाल तभी टेस्टी लगता है जब उसमें तड़का लगता है, तो ये तड़का लगाने का काम आपका स्टडी फॉर पीसीएस करेगा, उसको निखारने का काम आपको, आपको स्टडी फॉर पीसीएस करेगा, ठीक है। अब ग्रामर का ये, अब हम ग्रामर का देखते हैं क्या चेंजेस है, पिछला सिलेबस क्या था, क्या कट कॉपी पेस्ट किया गया है ग्रामर में। अब आइए अब चलते हैं उस पर हम लोग देखिए, चलिए क्या है, study for PCS complete hand written notes coming soon, ठीक है, सारा चीज आपको मिलेगा। देखिए पुराने सिलेबस का कितना परसेंट है वर्तमान सिलेबस, याद रखिएगा पुराने सिलेबस का कितना परसेंट है वर्तमान सिलेबस, इसकी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। अब देखिए पहला टॉपिक है, दूसरा old syllabus number of topics, तीसरा न्यू सिलेबस में नंबर ऑफ टॉपिक्स क्या है, चौथा परसेंटेज कमी, पांचवा परसेंटेज ज्यादा और कॉमन कंटेंट क्या है। तो देखिए व्याकरण, व्याकरण में आपको पहले जो ओल्ड सिलेबस था उसमें आपको टोटल ट्वेंटी टॉपिक पढ़ने थे, सब सारे चीज मिला करके, वर्ण शब्द वाक्य से लेकर के विपरार्थक शब्द, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द से लेकर के बीस पढ़ना था। न्यू सिलेबस के हिसाब से व्याकरण में आपको पंद्रह पढ़ना है, कितना है, फिफ्टीन पढ़ना है, ठीक है। तो उस हिसाब से परसेंटेज कमी ग्रामर में कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट की कमी हो गया। कॉमन कंटेंट तेरह है आपके, ठीक है, कॉमन कंटेंट तेरह है, न्यू सिलेबस में पंद्रह पढ़ना है, मतलब यहाँ आपको सिर्फ दो और पढ़ना है, मतलब जो पुराना सिलेबस है आपका वही है, बस आपको दो नया चीज पढ़ना है, कुछ भी ऐसा हेडेक वाला चीज नहीं है। तो आराम से आपका मतलब समझिए ग्रामर ऑलरेडी वही है, कुछ भी नया नहीं है, माइनर चेंजेस है। हाँ क्या है, पहले ज्यादा पढ़ना था, अब थोड़ा कम ही पढ़ना है। चलिए अब यहाँ ये चीजों को समझ गए व्याकरण का। अब हम दूसरा टॉपिक पे देखते हैं क्या है, किस टेक्स्ट बुक की मदद से आपको पढ़ना है, फिर हम आएंगे इस पे, ठीक है। चलिए दूसरा देखिए खंड क पढ़ लिए ग्रामर, खंड क में दूसरा क्या है, खंड क में व्याकरण, ये आपका है पद्य साहित्य। क्या है पद्य साहित्य, पद्य साहित्य में याद रखिएगा लोकगीत, क्या पढ़ना है, लोकगीत में आपको दस पढ़ना है। पद्य साहित्य खंड ख भाग टू में क्या है, पद्य साहित्य, पद्य साहित्य में सबसे पहले लोकगीत पढ़ना है दस। नागपुरी भाषा के लोकगीत हेतु दो किताब आपको लेना है, परचेज करना है, एक नागपुरी लोकगीत लेना है आपको डॉक्टर भुवनेश्वर अनुज का, और साथ ही आपको लेना है झारखंड का लोक संगीत डॉक्टर गिरधारी राम गंझू गिरिराज का। ये दो पुस्तक आपको अपने पास रखना है, लोकगीत का समस्या आपका हेडेक खत्म हो जाएगा, ठीक है। लोकगीत दस पढ़ने हैं आपको, तो ये लोकगीत 10 के कंटेंट कहाँ से मिलेंगे? नागपुरी लोकगीत डॉक्टर भुवनेश्वर अनुज के किताब से और झारखंड का लोक संगीत डॉक्टर गिरधारी राम गंजू गिरिराज के कंटेंट से आपको बुक से ये लोकगीत आपको 10 मिलेंगे, ठीक है। तो आइए चलिए हम लोग देखते हैं कि पुराना लोकगीत में क्या था और अभी के लोकगीत में क्या डिफरेंस है। जो मेरा खुद के एनालिसिस क्या कहते हैं उसी के हिसाब से आपको एक्ट करना है। चलिए ग्रामर पढ़ लिए, अब हम लोग देखते हैं लोकगीत। अब दूसरा लोकगीत देखिए, ओल्ड सिलेबस में नंबर ऑफ टॉपिक का लोकगीत कितना था? 12। अगर ओल्ड सिलेबस आप देखिएगा उसमें लोकगीत मेंशन थे डमकच, पावस, उदासी, तो वो टोटल लोकगीत आपको पढ़ना था पुराना सिलेबस के हिसाब से 12। अभी आपको लोकगीत कितना पढ़ना न्यू सिलेबस में? 10, मतलब सोलह पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट की कमी हुई है आपको लोकगीत पढ़ने में। मतलब उस टाइम आपको लोकगीत 12 पढ़ने थे, अभी सिर्फ आपको 10 ही लोकगीत पढ़ने हैं, ठीक है। परसेंटेज ज्यादा से मतलब नहीं, कॉमन कंटेंट not mentioned, मतलब पिछला बार आपको 12 लोकगीत दे दिया गया था, अभी एक भी कॉमन कंटेंट नहीं है या फिर कोई मेंशन्ड नहीं है, not mentioned, मतलब आपको लोकगीत 10 पढ़ने हैं, ठीक है। तो 10 में ये मेंशन नहीं है, लेकिन 10 में कहीं ना कहीं ये आपके जो 12 लोकगीत थे ये जरूर आएंगे, क्योंकि यही महत्वपूर्ण लोकगीत है। तो लोकगीत आपके तो बहुत हैं, तो लोकगीत जो है उसमें से जो महत्वपूर्ण है वहीं से प्रश्न आते हैं। तो यकीन मानिए जो लोकगीत आप पढ़िएगा वो 10 में से यहाँ आपका जरूर टकराएगा, ये 12 उसमें इंक्लूडेड आपका रहेगा, ठीक है ना। भले मेंशन नहीं किया है आपका सिलेबस में कौन सा लोकगीत पढ़ना है, डमकच, पावस, उदासी ऐसे करके कुछ मेंशन नहीं किया गया, लेकिन जो ये 12 है उसको आप छोड़ नहीं सकते हैं, यही कुछ आपके यहाँ आएगा। और लोकगीत से अधिकतम क्वेश्चन भी आपका यहीं से रहेगा, ये भी श्योर शॉट है, ठीक है, क्योंकि मेजर इंपॉर्टेंट सेक्शन को दिया गया था। तो अधिकतम क्वेश्चन भी अगर लोकगीत से आपका 10 क्वेश्चन है तो 6 से 7 क्वेश्चन मान के चलिए आप इसी 12 में से आएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पुराने कंटेंट भी है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं पहले पे। अब लोकगीत हो गए 10, अब हम लोग पढ़ते हैं शिष्ट गीत, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या पढ़ते हैं, दूसरा, दूसरा का पार्ट 2 में आ गए हम लोग। लोकगीत देख लिए, अब देखते हैं इसमें शिष्ट गीत और कविताएं। कविताएं आपको 10 पढ़ना है, शिष्ट गीत आपको 10 पढ़ना है। जिस प्रकार आपको ग्रामर के बाद लोकगीत था, लोकगीत आपको 10 पढ़ना है, ठीक उसी प्रकार यहाँ आपको शिष्ट गीत भी 10 पढ़ना है और आपको क्या है, कविताएं भी 10 पढ़ना है, ठीक है।
तो देखिए क्या है, तो ये आपका शिष्ट गीत और कविता कहाँ से मिलेगा, तो नागपुरी कवि और उनका काव्य, नागपुरी कवि और उनका काव्य जो डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी नागपुरी संस्थान पिठोरिया ranchi से जो प्रकाशित हुए हैं, तो ये आपको इस बुक से आपको मिल जाएंगे। तो याद रखिएगा शिष्ट गीत में जो 10 गीत का मेंशन है और जो 10 कविता है, ये आपको विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के किताब नागपुरी कवि और उनके संस्थान में ये सारी चीजें मिल जाएंगे। आप यहाँ से चीजों को लेकर के आगे चल सकते हैं। आइए अब मेरा एनालिसिस क्या कहता है कि कविता और गीत में, शिष्ट गीत में क्या कुछ डाला गया, क्या कुछ निकाला गया है, क्या कुछ चेंजेस है, उस पर चलते हैं हम लोग। देखिए अब इसकी बात हम नहीं करेंगे, लोकगीत हो गई, अब हम किस पे चल रहे हैं, शिष्ट गीत और कविता पे, ठीक है। तो चलिए शिष्ट गीत और कविता पे चल रहे हैं। तो शिष्ट गीत यहाँ है आपका, देखिए शिष्ट गीत यहाँ है, कविता यहाँ है। तो शिष्ट गीत जो पुराना सिलेबस था, ओल्ड सिलेबस टॉपिक में शिष्ट गीत आपका जीरो था, शिष्ट गीत कुछ पढ़ना ही नहीं था, मेंशन ही नहीं था। और यहाँ आपको न्यू सिलेबस में टेंथ टेंथ सिलेबस दे दिया है आपको। शिष्ट गीत पुराना सिलेबस में कुछ नहीं पढ़ना था, यहाँ आपको 10 पढ़ना है, मतलब 100% ज्यादा, मतलब 100% का इजाफा है। जहाँ कुछ नहीं पढ़ना वहाँ 10 पढ़ना, मतलब 100% का आपका ये इजाफा हो गया, ठीक है। ये भी मेंशन नहीं था, कॉमन कंटेंट जब वहाँ कुछ था ही नहीं, जीरो टॉपिक ही नहीं था, तो क्या रहता, तो कुछ मेंशन नहीं था। लेकिन यहाँ पे न्यू सिलेबस में मेंशन है, ये not mention common content के लिए याद रखिएगा कि मिलता जुलता कुछ नहीं था। जब जीरो पढ़ना तो क्या मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। तो ये आपको अभी नया सिलेबस में मेंशन है, ये 10 पढ़ना था। अब देखिए कविता, पुराना सिलेबस जो था उसमें 32 कविता थे, जो आप वनकेवरा भाग 1 पढ़िएगा, वनकेवरा भाग 1 में जो डॉक्टर उमेश चंद्र तिवारी और शकुंतला मिश्र द्वारा लिखा गया था, उसमें 32 कविता आपको पढ़ने थे। अब कितने कविता पढ़ने हैं, 10 कविता पढ़ने हैं। देख रहे हैं ना, पहले 32 कविता पढ़ना था, अभी आपको 10 कविता पढ़ना है, मतलब 68.3/4%, मतलब अड़सठ उनहत्तर परसेंट के आसपास कविता में गिरावट हुई है। ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि इतना कविता आपको उतना आपको 22 कविता आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये देख लीजिए कॉमन कंटेंट कुछ भी नहीं, जीरो, मतलब जो आपका वन केवरा भाग 1 का जो 32 कविता था उसमें एक भी कविता आपको अभी नहीं पढ़ना, सारे 10 नए कविता है। ये थोड़ी सिरदर्द वाली बात है, 22 कविता नहीं पढ़ना है, ये सिर को राहत देने वाली बात है, ठीक है। शिष्ट गीत कविता देख लिए हम लोग। अब हम लोग चलेंगे अब हम लोग चलते हैं खंड ग में। खंड ख जो था आपका, खंड ख में पद साहित्य में आपका वही था, लोकगीत, शिष्ट गीत और कविता, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं खंड ग। खंड ग में आपको पढ़ना है क्या, गद्य साहित्य, ठीक है। ग्रामर, ग्रामर के बाद पद साहित्य, पद साहित्य के बाद गद्य साहित्य। गद्य साहित्य में आपको लोक कथा पढ़ना है कितने, 10।
नागपुरी लोक साहित्य भुवनेश्वर अनुज में आपको मिल जाएंगे ये सारी लोक कथाएं। तो याद रखिएगा जो 10 लोक कथा पढ़ना है आपको, वो 10 लोक कथा आपका क्या है, नागपुरी लोक साहित्य जो भुवनेश्वर अनुज द्वारा लिखा गया है, इनमें सारी लोक कथा का समा, समा, समावेश किया गया है। तो यहाँ से आप इन चीजों को कवर कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं लोक कथा में पहले और अब के में क्या चेंजेस हुए हैं। चलिए लोकगीत आपको क्या पढ़ना था देख लिए, लोक कथा आपको 10 पढ़ना था, नागपुरी लोक साहित्य भुवनेश्वर अनुज के द्वारा लिखा गया किताब से आपको पढ़ना है। चलिए अब आइए हम देखते हैं किस पे। देखिए अब क्या लोक कथा, तो पिछला लोक कथा आपको पिछला सिलेबस के हिसाब से कितना 5 लोक कथा पढ़ना था। क्लियर, कितना लोक कथा, 5 लोक कथा पढ़ना था। अभी नया सिलेबस में आपको कितना लोक कथा पढ़ना है, 10 लोक कथा। तो देख रहे हैं 5 का इजाफा हो गया, मतलब 100% दुगना हो गया आपका। पहले लोक कथा पुराना सिलेबस के हिसाब से जैसे वन हिरनी कर बेटा, भाई बहन, तिरिया चरित्र, ठीक है ना, ये सब आपको पढ़ना था, ठीक है। 7 अब 5 लोक कथा पढ़ना था आपको, ठीक है। और क्या कहते हैं, और अभी लोक कथा कितने पढ़ने हैं आपको, 10 लोक कथा पढ़ने हैं, तो दोगुना हो गया आपका, ये दोगुना हो गया। और याद रखिएगा कॉमन कंटेंट कितने, तो एक है वन हिरनी कर बेटा, ये दस, दस लोक कथा जो पढ़ना है उसमें एक वन हिरनी कर बेटा है जो कि पहले जो 5 था उस 5 में शामिल था। तो जो कॉमन कंटेंट में जो पढ़ा गया कंटेंट जो आपका वेस्ट नहीं हुआ वो है वन हिरनी कर बेटा। तो वन हिरनी कर बेटा आपका यहीं से आपका आ जाएगा, वही चीज है। तो आपको 9 कहानी और पढ़ना है, थोड़ा सा राहत 1% मिला, 9% आपको टेंशन दिया गया है, ठीक है। 100% से कीजिएगा, 10% राहत मिला, 90% आपको टेंशन है, और चीजें अलग हैं, ठीक है। बहुत अच्छे ढंग से मैं आपको इसका एनालिसिस करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या आएगा कहानी का इतना अच्छा से निचोड़ आपको बताऊंगा कि दिमाग, दिमाग में छप जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। याद रखिएगा जो भी नागपुरी से जुड़ना चाहते हैं, नागपुरी से जुड़ना चाहते हैं तो नागपुरी से जुड़ सकते हैं आप, इस नंबर पे कॉल करके आप नागपुरी से जुड़िएगा, जुड़िएगा, ठीक है। देखिए दरोगा साथी सचिवालय के लिए नया बैच स्पेशल ब्रांच प्रारंभ किया गया das sir के संरक्षण में।
चलिए आप देखते हैं तीन का दो, तीन का दो हम लोग क्या देख रहे हैं, गद्य साहित्य में चल रहे हैं शिष्ट कथा। अभी तक हम लोग क्या पढ़े, अभी तक हम लोग पढ़े क्या, अभी तक हम लोग पढ़े, याद रखिएगा अभी तक हम लोग क्या पढ़े, टोटल चीज को ग्रामर पढ़े, फिर आपका क्या पद्य साहित्य चढ़े, आपका लोकगीत पढ़े, फिर आपका शिष्ट गीत कविता पढ़े, गद्य साहित्य में आपका लोक कथा देखे, लोक कथा का चेंजेस देखे। अब आप लोग लोक कथा के बाद आ गए हम लोग तीन का दो में गद्य साहित्य में शिष्ट कथा। शिष्ट कथा कितना पढ़ना है आपको, आठ पढ़ना है। तो देखिए एक चकता राउत, एक चकता राउत शकुंतला मिश्र और उमेश चंद्र तिवारी द्वारा लिखा गया है। कांटी डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी ने लिखे हैं और रुगड़ा खुखड़ी डॉक्टर गिरधारी राम गंजू गिरिराज ने लिखे हैं। तो ये जो आठ शिष्ट कथा है आपका यहाँ से कवर हो जाएगा इन सारे के द्वारा। जो आपका एक चकता राउत लिखा गया डॉक्टर शकुंतला मिश्र, उमेश चंद्र तिवारी, कांटी डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा, साथ ही रुगड़ा रुगड़ी जो डॉक्टर गिरधारी राम गंजू गिरिराज के द्वारा लिखा गया है। तो इन सारे बुकों की मदद से आप शिष्ट कथा को कंप्लीट कर सकते हैं और ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप study for PCS KP sir से जुड़े रहिए, ठीक है। आपको समस्या का निदान बेहतरीन ढंग से hand written PDF notes, everything, question, guess question, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। अब देखिए शिष्ट कथा में मेरा एनालिसिस पुराना सिलेबस और नया सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या कुछ है, इस चीज़ों को हम लोग देखते हैं। चलिए आप देखते हैं शिष्ट कथा। शिष्ट कथा क्या है, जीरो, कुछ भी नहीं पढ़ना है। वन केवरा भाग एक में आठ पढ़ना था, वो वन केवरा भाग एक का पार्ट था, यहाँ शिष्ट कथा जीरो है, ठीक है। और अभी नया में कितना आपको आठ पढ़ना है, तो जहाँ कुछ भी नहीं पढ़ना था वहाँ आठ पढ़ना है आपको, ठीक है। तो मेंशन कुछ था ही नहीं, जब नहीं पढ़ना था तो मेंशन था नहीं। हंड्रेड परसेंट की बढ़ोतरी मैंने कुछ भी मान लीजिए जो है पहले जीरो था अभी आठ है, तो पूरा पूरी आपको नया पढ़ना पड़ेगा सारे चीज़ों को। वन केवरा भाग में वहाँ जो है शिष्ट कथा आपको ऐसा देखिएगा तो आठ आपको जो है सारा चीज़ को कहानी निबंध लेके सब लेकर के आपको पढ़ना था शिष्ट कथा में, ठीक है ना। लेकिन एक भी कॉमन कंटेंट नहीं है। शिष्ट कथाएं को यहाँ अलग पार्ट दिया गया है जो कि पहले जीरो था अभी आठ पढ़ना है, ठीक है। अगर वन केवरा में देखा जाए तो वन केवरा बुक में आपको वैसा कुछ कथा आठ आपको पढ़ना था, ठीक है। अभी आठ पढ़ना है, एक भी मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, टोटली नया है। चलिए अब आते हैं आगे।
चलिए तीसरा का तीसरा नंबर पार्ट देख रहे हैं हम लोग, क्या तीसरा का तीसरा नंबर पार्ट देख रहे हैं, नाटक। नाटक क्या पढ़ना है, Thakur Vishwanath Shahi, written by doctor Vishweshwar Prasad Kesari. तो ठाकुर विश्वनाथ शाही नामक नाटक पढ़ना है जो विशेश्वर डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है, याद रखिएगा। तो हमको कौन से नाटक को फोकस करना है, एक ही नाटक को पढ़ना है। बहुत बेहतरीन ढंग से आपको मैं पढ़ाऊंगा, ठाकुर विश्वनाथ शाही का नाटक पढ़ाऊंगा जो डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है। आइए अब देखते हैं कि अभी एक नाटक पढ़ना है, पहले कितना पढ़ना था, क्या कुछ चेंजेस हुआ है। चलिए देखिए नाटक में, नाटक में पहले आपको दो नाटक पढ़ना था। जो वन केवरा भाग एक खोलिएगा तो वहां देखिएगा आपको दो नाटक पढ़ना था, और अभी कितना एक नाटक पढ़ना है। तो आपका क्या है हंड्रेड परसेंट, देखिए पहले दो था, एक था, एकदम आधा हो गया आपका। क्या देखिएगा तो यहाँ आपका फिफ्टी परसेंट का क्या है डिक्रीज आपको दिखेगा आपको नाटक में। कॉमन कंटेंट जीरो, मतलब जो है पहले दो नाटक जो पढ़ना था वो अलग बात है, अभी एक ही नाटक पढ़ना है लेकिन मिलता जुलता नहीं है, नया चीज दिया, नया नाटक आपको पढ़ना है, ठीक है। कॉमन कंटेंट जीरो, पहले दो अभी एक, फिफ्टी परसेंट का गिरावट है, ठीक है। आइए अब हम लोग चलते हैं जब तीन पे, अब हम लोग चलेंगे किस पे, अब हम लोग चलेंगे चार पे, आखिरी सेशन पे जो है साहित्यिक निबंध। याद रखिएगा किस पे चलने वाले हैं हम लोग, साहित्यिक निबंध पे चलने वाले हैं। चलिए साहित्यिक निबंध में देखिए क्या बोला गया है। साहित्यिक निबंध में देखिए क्या है, साहित्यिक निबंध में आपको आठ जीवन परिचय पढ़ना है। जो नागपुरी के स्तंभ है, जिन्होंने नागपुरी को सींचा, पानी दिया, फलीभूत किया, बढ़ाया, आगे जन जन तक पहुंचाया, उन आठों के बारे में आपको जीवन परिचय, मतलब जन्म से लेकर टेंथ, शादी ब्याह, मृत्यु, किताब क्या क्या लिखे, एवरीथिंग आपको डिटेलिंग करना है, जीवन परिचय के बारे में पढ़ना है। तो जो आठ जीवन परिचय है, जो वह नाम मेंशन है इसमें, तो उनको नागपुरी कवि और उनका काव्य डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी और आधुनिक नागपुरी कवि कर साहित्यिक परिचय डॉक्टर वीरेंद्र कुमार महतो, यहाँ से चीजें कवर हो जाएंगी आपके। जो भी साहित्यिक निबंध में आठ जीवन परिचय के बारे में जो आपको पढ़ना है वो कहाँ से कवर होगा, नागपुरी कवि और उनका काव्य डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, साथ ही आधुनिक नागपुरी कवि का मनक का साहित्यिक परिचय डॉक्टर वीरेंद्र कुमार महतो। ये दो पुस्तक लीजिएगा आप, तो ये दो पुस्तक में आपकी जो है आठ जीवन परिचय आपका जो है कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ये रहा बुक की बात, कहाँ से कंप्लीशन करेंगे ये। अब हम चलते हैं अपने एनालिसिस पे कि आपका जो है निबंध, शिष्ट निबंध में क्या कुछ चेंजेस है, देखते हैं।
चलिए देखिए अब निबंध में, निबंध में पहले एक निबंध पढ़ना था, अभी आठ निबंध पढ़ना है। Seven hundred percent, eight times का क्या है, पहले एक था अभी आठ है, ठीक है, तो इतना का इजाफा हो गया। मेंशन जीरो, पहले क्या है एक निबंध पढ़ना था, लेकिन अभी कॉमन कंटेंट कुछ भी नहीं है। जो आठ से आपका जो जीवन परिचय पढ़ना पूरा नया है, पूरा आपको नए सिरे से पढ़ना होगा, ठीक है। तो देख रहे हैं ना आपका क्या है यहाँ पे seven hundred eight times seven hundred percent के आसपास आपका निबंध में इजाफा है। पहले एक निबंध पढ़ना था, अभी आठ पढ़ना है। जीवन परिचय पूरा मतलब डिटेलिंग, मतलब जहाँ किसी का जीवन परिचय आ गया तो हर एक चीज का कब पैदा हुए, कब जन्मे, कब कौन किताब कब लिखे, पहली नौकरी कब किए, शादी किन से हुई, माता पिता कौन थे, मृत्यु कब हुए, क्या क्या बुक लिखे, तो मतलब मैंने आपको क्या याद रखने वाले कंटेंट आपको ज़्यादा रखने पड़ेंगे दिमाग में। तो आपके लिए सरदर्द तो बना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, हम है चीज़ों को बेहतर ढंग से कराएंगे। देखिए ये हो गया आपका कॉमन कंटेंट कुछ भी नहीं है। साथ ही याद रखिएगा जो वन कैमरा भाग एक में आपका लेख भी था और संस्मरणात्मक भी था आपका, ठीक है, संस्मरण जिसको बोलते हैं वो भी था। तो लेख में चार पढ़ना था और संस्मरण में आपको एक पढ़ना था, ठीक है, जो कि ना आपको अभी के कंटेंट में ना लेख पढ़ना है ना संस्मरण पढ़ना है, मैंने हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट का आपका कमी हुआ है, ठीक है, कॉमन कंटेंट कुछ है ही नहीं। तो याद रखिएगा लेख और संस्मरण आपको नहीं पढ़ना है, निबंध आपको पढ़ना है। और याद रखिएगा निचोड़ थीम आपका ये हुआ कि जो भी निष्कर्ष क्या निकलता है, निष्कर्ष आपका देखिए, निष्कर्ष क्या निकलता है, देखिए <coughs> निष्कर्ष क्या निकलता है देख लीजिए एक बार। सिलेबस में काफी बदलाव है जो कि आप लोग को भी समक्ष दिखा, सिलेबस में काफी बदलाव है। कॉमन कंटेंट बहुत कम है, आप देख रहे हैं कि मिलता जुलता कंटेंट बहुत कम है, एकदम इस चीज से इनकार नहीं किया जा सकता है, ना हम कर सकते हैं ना आप कर सकते हैं। व्याकरण को छोड़कर, हाँ भैया व्याकरण में मिलता जुलता कंटेंट है, कहिए लगभग लगभग सब रिपीटेशन ही है। विगत वर्षों में पढ़े गए कंटेंट का सेवेंटी परसेंट काम नहीं आएगा, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो पढ़े आपका काम नहीं आएगा, कहिए सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा है कि कम नहीं, इतना काम नहीं आएगा। सचिवालय प्लस दरोगा जो आपका ड्रीम जॉब था, थोड़ा संशय जरूर है, थोड़ा डाउट जरूर है, थोड़ा डर जरूर है, लेकिन यकीन मानिए अब सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाके खड़ा कर दिया गया, सारे क्षेत्रीय लैंग्वेज में बदलाव है। तो जो पिछला चार पाँच साल से रटे हुए थे, पढ़े थे, खत्म कर चुके थे तीन बार, वो भी आपके आपके इक्विवेलेंट हैं, बराबर हैं। तो फ्रेशर को ज़्यादा मौका मिलेगा, ठीक है, और फ्रेशर की संख्या ज़्यादा है। जुड़े रहिए, लड़िए, फाइट कीजिए। आप अगर अभी ग्रेजुएशन किए हैं तो आपको अभी जॉब मिल सकता है। क्यों? क्योंकि वो all in equal, all are equal, सारे चीज़ को सबको एक प्लेटफॉर्म में लाके खड़ा कर दिया गया, सबों के लिए नया है। तो अच्छे ढंग से पढ़िए, अच्छे ढंग से कंटेंट आपको निकाल करके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से दिया जाएगा, ठीक है। की पॉइंट क्या है, इस सिलेबस को बहुत कम समय में पढ़ा जा सकता है, हाई स्कोरिंग के फुल चांस हैं। क्या है, जब कंटेंट ज़्यादा होते हैं, सिलेबस लेंदी होता है, तो क्वेश्चन इजी पूछते हैं, क्योंकि टॉपिक से ही पूछेगा, टॉपिक में जो इंपॉर्टेंट है वही पूछेगा।
अब टॉपिक ही कम है, क्वेश्चन ज़्यादा है तो घुस घुस के भीतर भीतर से क्वेश्चन आएगा, और जब कंटेंट ज़्यादा है तो बस जो उसका मेन है उस क्वेश्चन मेन से रहेगा रहेगा। तो ऐसे में क्या है, हाई स्कोरिंग के चांस बनते हैं। और सिलेबस जो है रणनीति के साथ पढ़ेंगे तो आराम से एग्जाम डेट के पहले क्लियर होगा, बहुत अच्छे ढंग से क्लियर होगा। तो आप जरूर Das sir the learning app से, आप Das sir the learning app से जुड़ जाइएगा। नागपुरी से संबंधित कोई इशू है तो आप जुड़ सकते हैं, पूछ सकते हैं, हर एक चीज़ों को जान सकते हैं। साथ ही पेपर थ्री से रिलेटेड कुछ इशू है तो आप das sir से इंक्वायरी कर सकते हैं। नागपुरी का बेहतरीन कंटेंट क्रिएट किया जा रहा है स्टडी फॉर पीसीएस पे। बस आप लोग लगे रहिए, बने रहिए। याद रखिएगा, इंसान का कद से ज़्यादा उसके सपने बने होने चाहिए। सपने बड़ा देखिए, सचिवालय में एक जॉब लेना है तो लेना है, ये ठान लीजिए, इच्छा शक्ति पैदा कीजिए, लगे रहिए और बने रहिए स्टडी फॉर पीसीएस पे। सबों को देखिए क्या है, एकदम इस बार छोड़ना नहीं है। वो बोलते हैं ना, करबो लड़बो हारबो जीतबो रे एकदम, ठीक है ना, लड़बो लड़ेंगे करेंगे लड़ेंगे जीतेंगे, होता है ना। कुछ करने के लिए पहले का मुहावरा था ना, कुछ करने के लिए कुछ खोना पड़ता है। अब नहीं, थ्योरी चेंज हो गया। कुछ करने के लिए क्या है, कुछ पाने के लिए पहले क्या था, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, लेकिन अब थ्योरी चेंज हो गया है, कुछ पाने के लिए कुछ करना पड़ता है, खोना नहीं पड़ता है। तो करने की जरूरत है। सचिवालय में जॉब चाहिए तो लड़िए, भिड़े रहिए, स्ट्रेटजी बनाइए। स्ट्रेटजी हम आपको दे ही दिए, बुक लिस्ट आपको दे दिए, साथ ही नागपुरी का कंटेंट आपको दे देंगे। अगर नागपुरी से संबंधित कोई इशू है तो आप आराम से इस पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, तो ज़रूर से ज़रूर आप जुड़िए, ठीक है। कोई इशू होगा तो आराम से आप बात कर सकते हैं और आगे चीज़ों से आप बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये Das sir the learning app में आप ज़रूर से ज़रूर जुड़िए। साथ ही आप याद रखिएगा, जो आपका जो बैचेस देख रहे हैं तो ये पेपर थ्री के भी बैचेस हैं, आप यहाँ पे इनरोल हो सकते हैं। बस जी जान से लगे रहिए, ठीक है। बस यही कामना करता हूँ, आपके उज्जवल उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। अच्छे से स्ट्रेटजी के साथ, एकदम नागपुरी के साथ बढ़िए और अपने मुकाम को पाइए। सभी को जोहार, जय हिंद।